चलो भाई, एक नई थीम का क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 42 आपसे कह रहा है if the sum of interior angles of a polygon आपके पास एक polygon है। Polygon के जितने भी interior angles हैं, उनका समेशन आपको दे रखा है 1800 डिग्री ओहो हो। तो आपसे कह रखा है कि उस polygon की साइड बताओ। तो आपको मैंने एक फॉर्मूला बताया था फॉर्मूला था टू एन माइनस का फोर इंटू नाइन्टी ये होता है नंबर ऑफ़ साइड किसकी? ऑफ़ polygon ठीक है भाई, ये वाली बात आ गई। तो टू एन माइनस के फोर इंटू नाइन्टी हो गया number of side of a polygon. अब यहाँ पर आपके पास टू एन माइनस का फोर इंटू नाइन्टी ऐसे चलता रहेगा। अब साइड कितनी है? Polygon की साइड ये आपको बतानी है, ठीक है। तो ये आपके पास, ये आपके पास क्या निकल कर आ गया? ये आपके पास टोटल एंगल निकल कर आ गया। तो ये यहाँ पर number of side of angles of a polygon मत लिखो, ये तो आपके पास ये है angle of polygon, angle of polygon मतलब जो भी interior एंगल का सम है, interior एंगल का सम है, ठीक है, वो है टू एन माइनस के फोर। यहाँ पर एन नंबर ऑफ़ साइड है, ये आपको दे रखा है एटीन हंड्रेड डिग्री, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, अब आप 1800 डिग्री इसको सॉल्व कर लेंगे। एन क्या है यहाँ पर, ये है नंबर ऑफ़ साइड, ठीक है, नंबर ऑफ़ साइड। तो ये टोटल क्या हुआ फिर, ये टोटल, ये टोटल हुआ इंटरनल एंगल का समेशन, किसका, polygon का। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, चलो ठीक है सॉल्व कर लो। नौ से काटोगे तो नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है, ये आपके पास बीस आ जाएँगे। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो जा चुका है, नौ से काटोगे तो नौ दूनी अट्ठारह, बीस बार चला गया, तो टू एन माइनस का फोर is equal to twenty. ये फोर उधर जाएगा कितना हो जाएगा, जल्दी से बताएँगे, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, टू से काटेंगे तो ये हो जाएगा बारह, तो एन इज इक्वल टू बारह आ रही है, मतलब उस polygon के पास जो sides हैं वो है बारह। होप सो ये भी क्लियर हो गया होगा, डाउट नहीं आना चाहिए। सीधा सिंपल सा फॉर्मूला लगाया आपने और इसका आंसर निकाल दिया।